So hello dear friends और my dear students, देखो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं यूपी बोर्ड क्लास ट्वेल्थ के मॉडल पेपर 2020-22 का, है ना। यूपी बोर्ड ने अपना 2022 का मॉडल पेपर जो उन्होंने रिलीज़ कर दिया है, 2022 का उन्होंने मॉडल पेपर रिलीज़ कर दिया है और इसी के कुछ क्वेश्चन जो है हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। और ये केवल एक मॉडल पेपर है, मतलब इससे आपको आइडिया मिलता है कि आपका पेपर किस तरीके से आएगा। तो अगर हम पेपर ड्यूरेशंस की बात करें, तीन घंटा पंद्रह मिनट का पेपर होता है ये, आपका हंड्रेड मार्क्स का पेपर होगा, ठीक ना। आप प्रारंभ में पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित है, मतलब तीन घंटा पंद्रह मिनट में से आपको पंद्रह मिनट जो है केवल प्रश्न पत्र जो है पढ़ने के लिए आ, मिलेगा, ठीक ना। इसमें फर्स्ट प्रश्न पत्र में कुल नौ प्रश्न हैं, सभी प्रश्न आपके अनिवार्य हैं। प्रत्येक प्रश्न के प्रारंभ में स्पष्ट उल्लेख है कि उसमें कितने खंड करने हैं, ये सबसे पहले दे रखा होगा खंड में कि कितने प्रश्न आपको करने हैं। प्रत्येक प्रश्न के अंक उनके सम्मित अंकित है, यस बिल्कुल दे रखा है, कितने मार्क्स का क्वेश्चन है वो आपका दे रखा है। प्रथम प्रश्न से प्रारंभ कीजिए और अंत तक करते जाइए, जो प्रश्न ना आए आता हो उसमें व्यर्थ समय नष्ट ना कीजिए। अगर प्रश्न क्वेश्चन अगर आपका आता है तो आप उसको करो, अगर नहीं आता है तो उसको छोड़ दो। तो सबसे पहला क्वेश्चन आता है, सही विकल्प चुनकर अपने उत्तर पुस्तिका में लिखिए, है ना। उत्तर पुस्तिका में सबसे पहले आपको लिखना है कि यहाँ पे कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है कि मान लीजिए कि f x is equal to three x द्वारा परिभाषित फलन f such that R to R है, तो सही उत्तर चुनिए। तो ये हमारे पास चार ऑप्शन दे रहे हैं कि एफ एकाकी आच्छादक है, एफ बहु एकक आच्छादक है, एफ एकाकी है परंतु आच्छादक नहीं है, एफ एक एफ ना तो एकाकी है और ना ही आच्छादक है। देखो सबसे पहले हमारे पास function f x is equal to हमारे पास क्या दे रखा है बेटा, थ्री एक्स दे रखा है। तो अगर हम इसमें f x one is equal to हम कंसीडर करते हैं एफ एक्स टू, अगर हम कंसीडर करते हैं तो देखो three x one is equal to three x two हो जाएगा। तो इसका मतलब थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा, तो x one is equal to x two, x one x two के इक्वल हो गया। तो इसका मतलब यहाँ पे फलन जो है हमारा क्या हो जाएगा, वो एकाकी हो जाएगा, ठीक है, एकाकी होगा। और क्योंकि f x is equal to three x है तो फलन आच्छादक भी होगा, तो इसका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होगा कि एफ एकाकी आच्छादक है, फलन एकाकी क्या है, आच्छादक है। देखो सेकंड क्वेश्चन नंबर सेकंड में आते हैं, यदि समुच्चय एन में, एन से आर में, मतलब नेचुरल नंबर से रियल नंबर में, a comma b such that a is equal to b minus two और b is greater than six द्वारा प्रदत्त संबंध आर है, तो निम्नलिखित में से सही उत्तर को चुनिए। तो अब हमारे पास कंडीशंस क्या दे रखा है, a is equal to b minus का टू दे रखा है, ठीक है। तो अगर इस वैल्यू को यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करेंगे, ए का वैल्यू थ्री, बी का वैल्यू एट सब्स्टिट्यूट करेंगे तो ये सेटिस्फाई नहीं करेगा। अगर इसको सब्स्टिट्यूट करते हैं टू थ्री टू और फोर को, तो बी का वैल्यू अगर फोर रखोगे फोर माइनस टू, देखो फोर माइनस टू तो ए का वैल्यू आपका टू रखेगा, बट ये सेटिस्फाई कर रहा है। बट अगर ये कंडीशंस यहाँ पे देखा तो कह रहे हैं कि बी का वैल्यू जो है ग्रेटर देन सिक्स होना चाहिए बी का, बट यहाँ पे बी का वैल्यू फोर है, that is less than सिक्स है, तो इसका मतलब ये वाला कंडीशन भी सेटिस्फाइड नहीं होता, ये कंडीशन भी आपका सेटिस्फाई नहीं करेगा, तो ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट होगा कि सिक्स कॉमा एट, यहाँ पे बी का वैल्यू अगर देखोगे तो एट है जो कि ग्रेटर देन सिक्स है, सिक्स ये ग्रेटर है, ठीक है ना, तो ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं हमारा, आ, देखो गौ क्वेश्चन, समाकलन integration x d x x e की पावर एक्स डी एक्स का मान ज्ञात कीजिए। देखो इसका मान निकालना सिंपल है, यहाँ पे हमारे पास क्या है, देखो इसका शॉर्ट ट्रिक्स बता दूं मैं आपको, शॉर्ट ट्रिक्स क्वेश्चंस बता देता हूँ। तो ई टू द पावर को x एज इट इज रख देना, यहाँ पे x को एज इट इज सेपरेट कर दो प्लस फिर x का यहाँ पे डिफरेंशिएशन कर दो, x का डिफरेंशिएशन कितना जाएगा वन हो जाएगा, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका करेक्ट होगा, x plus one e to the power x is the correct answer. तो option number second is the correct answer. तो नेक्स्ट आते हैं गौ पार्ट में, करें कि अवकल समीकरण two x square d two y upon d x square minus three d y upon d x plus y is equal to zero की कोटि बता रहा है। कोटि का मतलब ऑर्डर, क्या बताना है आपको ऑर्डर, किस ऑर्डर का ये डिफरेंशियल डिफरेंशियल इक्वेशन है अवकल समीकरण। तो अगर इसको ऑब्जर्व करोगे तो यहाँ पे देखो टू टाइम्स डिफरेंशिएट हुआ है, d two y upon d x square two times differentiate हुआ, इसकी कोटि कितना हो गया, ऑर्डर कितना हो गया, टू हो गया। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, इसका ऑर्डर हो जाएगा टू। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि सदिश two i cap plus j cap plus k cap और i cap minus four j cap plus lambda k cap परस्पर लंब है तो के का मान ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे हमें दिखाने कि दोनों परस्पर लंब है, अगर ये दोनों लंब है तो उसको आप ए वेक्टर मान लो, आप इसको बी वेक्टर मान लो, है ना। तो ए डॉट बी क्या आ जाएगा, A dot B, A dot B is equal to आपका हो जाएगा जीरो। तो ए डॉट बी करोगे आप जीरो आएगा, ठीक है। तो देखो ए डॉट बी अगर आप सॉल्व करते हैं, यहीं पे कर देता हूँ मैं, आ, इसको सॉल्व कर देता हूँ, जस्ट वन मिनट, ठीक। देखो ए का वैल्यू कितना, two i cap, two i cap plus का जे कैप प्लस का के कैप, ठीक ना, और यहाँ पे आपका जाएगा आई कैप माइनस का फोर जे कैप प्लस का lambda k cap is equal to zero. देखो टू की आई की आई के साथ मल्टीप्लाई करो तो टू हो जाएगा, जे का जे के साथ मल्टीप्लाई माइनस का फोर हो जाएगा, के का इसके साथ मल्टीप्लाई करोगे तो लैम्डा हो जाएगा इज इक्वल टू जीरो। तो लैम्डा का वैल्यू यहाँ से आप सॉल्व करोगे तो कितना आएगा बेटा, टू आएगा। तो लैम्डा यहाँ से कितना आ जाएगा बेटा, टू आ जाएगा, यस बिल्कुल, कितना आएगा, टू आएगा। तो two is the correct answer, option number second correct है, लैम्डा का वैल्यू हमारा टू आ जाएगा। अगर हम सेकंड क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे सभी खंड कीजिए, सारे खंड आपको करने हैं। देखो cot inverse minus one by root three का मुख्य मान आपको ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है, minus one by root three. तो अगर हम कॉट की अगर मुख्य मान रेंज की अगर बात करेंगे तो ये जाएगा माइनस का पाई बाई टू से पाई बाई टू के रेंज में होता है माइनस का, हाँ माइनस में नहीं, इसमें आपका।
कॉट अनडिफाइंड किसमें होता है, जीरो में, इसमें जीरो में, माइनस जीरो होता है, ठीक है। तो अगर हम इसकी बात करेंगे तो माइनस का one by root three cot का वैल्यू देखो यहाँ पे आप रिप्लेस करो, यहाँ पे लिखो कॉट इनवर्स माइनस का one by root three is equal to x ले लो आप, क्या ले लो इसके बराबर एक्स ले लो आप, ठीक है। इसके इक्वल एक्स ले लोगे तो आपका यहाँ पे सिंपल ये आपका आ जाएगा, देखो यहाँ पे cot x is equal to आप लिख सकते हो वन बाय रूट थ्री, और रूट थ्री कॉट किसका वैल्यू होता है, कॉट सिक्सटी का वैल्यू, सॉरी सिक्सटी, सिक्सटी का वैल्यू होता है, माइनस सिक्सटी। तो x is equal to यहाँ पे आपका आ जाएगा क्या, माइनस का सिक्सटी डिग्री, सिक्सटी का मतलब पाई बाई थ्री, कितना जाएगा पाई बाई थ्री, तो इसका मुख्य मान माइनस का पाई बाई थ्री हो जाएगा। सेकंड क्वेश्चन में कह रहे हैं कि दिखाइए कि फलन f x is equal to x mod x is equal to zero पर सतत है, ठीक है ना। तो फंक्शन एफ एक्स, यहाँ पे function f x is equal to आपका क्या है, एक्स मॉड है, ठीक है ना। तो अब इसको डिफाइन करोगे, देखो डिफाइन करोगे माइनस का x when x is less than zero, ठीक है ना, zero when x is equal to zero, और प्लस का x when x is less than zero. तो अगर आप यहाँ पे एल एच एल निकालते हो, L H L that is limit x tends to zero negative and function of f x, zero negative मतलब जीरो से छोटा, फंक्शन क्या जाएगा माइनस का एक्स हो जाएगा। तो आप यहाँ पे लिखोगे limit x tends to zero negative और माइनस का एक्स, आप जीरो सब्स्टिट्यूट करोगे तो ये जीरो हो जाएगा। सेम एज इट इज, अब आर एच एस निका, आर एच एल निकालोगे तो ये limit x tends to zero positive and function of f x, तो ये आपका जाएगा लिमिट, देखो ये जाएगा limit x tends to zero positive function of f x क्या है, एक्स है, जीरो सब्स्टिट्यूट करोगे तो यहाँ पे आपका जीरो हो जाएगा, और एफ जीरो का वैल्यू आपका जीरो है, तो L H L is equal to R H L is equal to f zero. तो इसका मतलब एक्स इक्वल टू जीरो पे फलन क्या हमारा आ, सतत है, एक्स इक्वल टू जीरो पे फलन क्या है, सतत है। देखो नेक्स्ट गौ नंबर देखो क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो यहाँ पे देखो क्या करेंगे, अवकल समीकरण x by d two y upon d x square plus d y upon d x का होल स्क्वायर माइनस का y d y upon d x की कोटि और घात ज्ञात कीजिए। तो अगर इसकी कोटि की अगर बात करेंगे तो इसका कोटि सिंपल यहाँ पे टू है, घात अगर बात करेंगे तो मैक्सिमम कोटि की घात कितनी है, इसकी घात एक है, तो घात एक हो जाएगा, तो कोटि दो घात एक हो जाएगा, ठीक है। देखो नेक्स्ट गौ है निम्न अवरोधो x by x plus y less than equal four, x is greater than zero, y is greater than equal zero के अंतर्गत x z is equal to three x plus four y का अधिकतम मान ज्ञात कीजिए। देखो एक लाइन आप ड्रॉ करोगे यहाँ पे इस तरीके से, x plus y is equal to four, तो आपका इस तरीके से इक्वेशन होगा, एक लाइन होगा ये, ठीक है ना। यहाँ पे आप जीरो कोमा जीरो सब्स्टिट्यूट कर दो, zero is less than equal four, तो जीरो जो है फोर से क्या होता है, लेस होता है, या उसके इक्वल होता है, यस इट इज करेक्ट। तो उसका छायांकित भाग क्या बनेगा, अंदर बनेगा।
ये वाला जो बिंदु है ये चार कॉमा जीरो है, ये वाला बिंदु आपका जीरो कॉमा फोर है, तो इन दोनों पे जेड का वैल्यू निकालेंगे। तो at zero comma four, zero comma four पे जेड का वैल्यू है zero plus four into four is equal to sixteen, और एट फोर कॉमा जीरो पे जेड का वैल्यू जो है थ्री इंटू फोर प्लस का जीरो इज इक्वल टू ट्वेल्व, तो ये इसका अधिकतम मान हो जाएगा, सोलह इसका अधिकतम मान हो जाएगा। ठीक है, तो जेड का अधिकतम मान कितना जाएगा, सोलह हो जाएगा। देखो नेक्स्ट यदि कह रहे कि यदि P A is equal to seven by thirteen, P B is equal to nine by thirteen और P A intersection B is equal to four by thirteen, तो पी ए अपॉन बी का मान ज्ञात कीजिए। देखो पी ए अपॉन बी निकालना है आपको, तो P A upon B is equal to क्या जाएगा आपका, इज इक्वल टू क्या होगा, is equal to P A divide by P A intersection B, P A intersection B. तो पी ए आपका कितना है seven by thirteen divide by four by thirteen, इससे कैंसिल आउट हो जाए तो ये सेवन बाय फोर हो जाएगा इसका आंसर। ठीक है, तो ये आ, कुछ क्वेश्चंस थे जिन क्वेश्चंस को हमने डिस्कस किया है। बाकी आ, और भी क्वेश्चंस हैं, मतलब टू मार्क्स के क्वेश्चन है आपके इसमें, और फाइव मार्क्स के क्वेश्चन है, और लास्ट में आपके एट मार्क्स के कुछ क्वेश्चंस हैं। तो अगर आप पूरा इसका सॉल्यूशन चाहिए आपको तो मुझे कमेंट सेक्शन में डाल देना, बता देना मुझे कमेंट सेक्शन में, तो मैं इसका पूरा सॉल्यूशन सबको दे दूंगा। ठीक है ना, सारा सॉल्यूशन दे दूंगा, मतलब कंप्लीट सॉल्यूशन सबको इसका मिल जाएगा। बाकी इसमें आज हमने question first and question second को हमने सॉल्व किया है। बाकी अगर आपको सॉल्यूशन सेकंड थर्ड क्वेश्चन का, फोर्थ क्वेश्चन का, फिफ्थ क्वेश्चन का, सिक्स, सेवन और एट क्वेश्चन का अगर सॉल्यूशन चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं ऐसे एक इंटरेस्टिंग एंड जानकारीपूर्ण वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।